नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पंजाबी स्टाइल में gajar matar और आलू की स्वादिष्ट सब्जी, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और विंटर्स में तो हर घर में ये बनती है क्योंकि गाजर जो है विंटर्स में ही मिलती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे जो है गरम कर लिया है कुकर। इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा और एक बड़ी वाली इलायची और इसे थोड़ा सा हम सौटे कर लेंगे, भून लेंगे ताकि इसका फ्लेवर जो है अच्छा आए। और ये मैंने लिए दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई और चार से पाँच कलियाँ लहसुन की और एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ। तो सबसे पहले हम लहसुन और मिर्च को इसमें डालेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे दस से पंद्रह सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए यहाँ पे जो है फ्राई हो चुका है लहसुन और मिर्च। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ प्याज बारीक कटा हुआ। इसे भी हम अच्छे से सौटे कर लेंगे, भून लेंगे प्याज को। बहुत ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसे भी हम 10 से 15 सेकंड के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि धनिया जो है भून जाए और हल्दी की जो है कच्चा फ्लेवर नहीं आना चाहिए, तो इसे अच्छे से हम भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़े साइज़ के टमाटर जिसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहो तो बारीक काट के भी इसमें डाल सकते हो। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर एमडीएच का कलर वाला और एक छोटा चम्मच नमक यानी स्वाद अनुसार, और इसे भी इसमें मिक्स कर देंगे और टमाटर को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इस बीच में हम जो है अदरक भी इसमें ऐड कर लेंगे और इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और टमाटर को तब तक हम भून लेंगे जब तक इससे जो है तेल सेपरेट ना हो जाए। तो ये देखिए हमारा जो टमाटर है भुन चुका है और तेल भी अलग हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी गाजर, जिसे मैंने इस तरह से कट करके लिया है छोटे छोटे पीसेस में, और अच्छे से धो के हम इसे इसमें डालेंगे और इसे भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। फ्लेम को रखेंगे मीडियम। तो ये देखिए हमने इसमें अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है, यानी इसको एक मिनट के लिए हम भूनेंगे। एक मिनट हो चुका है, तो हम अब इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे जो है दो से तीन मिनट तक इसे पकाएंगे, यानी सॉफ्ट होने तक इसे जो है पकाएंगे गाजर को। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं, मैंने लिड हटा दी और इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मटर।
मैंने यहाँ पे एक कटोरी मटर लिया और मटर जो मैंने लिया है फ्रोज़न लिया है, आप चाहो तो फ्रेश भी ले सकते हो। और दो बड़े साइज़ के आलू लिए जिसे मैंने चकोर टुकड़ों में काट के लिया है, इसे भी इसमें ऐड कर देंगे। और इसे एक मिनट के लिए अच्छे से जो है मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे। इसे मैं जो है प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। इसके बाद इसमें डालूंगी दो छोटे चम्मच, सॉरी दो टेबल स्पून पानी के। अगर आप चाहो तो पानी ना डालें, पर मैं हल्का सा इसमें डाल रही हूँ क्योंकि मुझे इसमें जो है प्रेशर कुक करना है, तो हल्का सा मैं इसमें डाल रही हूँ। अदरवाइज़ ये जो है अपने जूसेस में ही पकती है तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो अभी मैं लिड लगा दूंगी और इसमें दो विसिल आने तक इसको जो है हम पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर, लो टू मीडियम फ्लेम पर। दो विसिल आ चुकी है तो मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसका जो स्टीम है वो मैं निकाल लूँगी। तो ये देखिए हमारी gajar matar और आलू की सब्ज़ी देखने में बहुत ही अच्छी लग रही है। तो एक बार इसको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को हम बिल्कुल जो है ऑन करेंगे और बिल्कुल लो पे रखेंगे और एक टेबलस्पून, वन टीस्पून इसमें हम डालेंगे गरम मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे 10 से 15 सेकंड के लिए। अभी मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी। हमारी जो gajar matar आलू की सब्ज़ी है बिल्कुल बन के तैयार है और ऊपर से गार्निश करेंगे हरा धनिया। तो ये देखिए आप इसे चपाती, परांठा, नान के साथ खा सकते हो या फिर टिफ़िन में बच्चों को दे सकते हो, हस्बैंड को दे सकते हो, या फिर आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हो। पूरी खाइए, परांठा खाइए, नान खाइए, मतलब हर चीज़ के साथ ये अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.